हेलो गाइज, वेल्कम टू फ्राउन फैशन, आज की वीडियो में हम सीखेंगे डिजाइन टॉप विट आयवेस पपली, यह देखें आप मेजूमेंट देख सकते हैं क्या-क्या है आपकी स्क्रीन पर, तो गाइज सबसे बहले आपको दो मीटर कपडा चाहिए होगा, सबसे प्रफर मार्क कर लीजिए और फार म्हार इसमें क्रश्ट करेएं prompts अधने में कटट कर लिया है है, अब इस पर हम अपने फ्रेंट टॉप का निशान लगाएंगे, सबसे पहले साधे 11 इंच पर आप निशान लगा लिजें, इस साधे 11 इंच वाले पॉइंच से हम 7 इंच का शोल्डर का निशान लगाएंगे, और फिर 7 इंच की आमोल की लेंध भी लेंगे, अब एक बॉक्स टो कर देंगे और इसमें हम आमोल का कर्व भी बना देंगे, अब सबसे पहले नेक लाइन की चोड़ाई लेंगे धाई इंच पे और इसकी लेंगे छे इंच पे इन दोनों पॉइंट्स को हम स्केल की मज़से तिर्चा मार्क कर लेंगे इसको भी तिर्चा मार्क करेंगे इस तरीके से अब हमें यह आम होल और यह जो हमने तिर्चा निशान लगा है वह कट करना है इससे पहले आम हो कट करेंगे और यह भी तिर्चा निशान में कट कर दिया है इसमें जो यह स्ट्रेट लाइन थी वहाँ पर एक पॉइंट पर कट लगा देंगे यह आगे हमारे काम आएगा अब हम बैक पिस को कट करेंगे जो हम डबल कोड़ेट कपड़े में ही लेंगे इसकी चोड़ाई होगी 11 इंच लंबाई होगी 16 इंच अब अब इस कपड़े को कट कर लेंगे इस पर अब हम जो हमारा फ्रेंट पिस था उसको रखेंगे और आर्मोल की शेप को माक कर लेंगे इस पर और अब इस आमोल को हम कट कर लेंगे यह हमारा बैक पीस भी कट गया है अब हम काटेंगे दो पीसिस गैदर बनाने के लिए जिसकी चोड़ाई आप रखिए 36 इंच और लंबाई रखिए 12 इंच यह दो पीसिस ज़रू काट लेजिए उसके बाद हम स्लीव कट करेंगे डबल फोल्ड़े पर इसकी चोड़ाई ह chirp लेंगे 3-5 इंचिस पर और कर देंगे अब कलन का इन एक ड़न कर लिए एक इक कांट कर लें है किस चाह माँ कर दो गया है यह दमारे कड गई अब स्लीव के लिए बाकी जो पाटेकर वह भी कट करेंगे हमें का रसे पीसिस कट करना है जिनकी कि लंबाई होगी चिए इंच और चोड़ाई होगी अठारा इंच ऐसे चार पीसिस आप कट कर लीजिए चार पीसिस हमारे कट हो गया है अब दो छोटे पीस कट करेंगे जिनकी चोड़ाई होगी सोला इंच और लंबाई होगी साड़े तीन इंच कर लिए अब हम सबसे बहले नेक लाइंग के लिए बायस काटेंगे इस कपड़े को तीछा रखकर साइड में से कट कर दीजिए और यह कपड़ा जो हमारा निकला है इसमें तीछा जो साइड था उस धर से आपको तीन इंच का मार्क लगाना है तीन इंच की चुड़ाई पर कि मार्क लगा देजिए इस तरीके से प्रॉपर कई सारी 22 कट कर लेजिए हमने तीन चार कट कर लिए क्योंकि हम एक नेक लाइन के लिए चाहिए अब हम इन सब को इस तरीके से आधे हिंच की मार्क लेंगे इसको स्टिच कर लेजिए यह पूरी एक लंबी वाइस्टिप बन चुकी है अब हम अपना फ्रंट पीस लेंगे जो तिर्चा लाइन है इस पर हम बाइस टिप रखेंगे और इसको स्टिच कर लेंगे इसको एक पैर की सिलाई से आप स्टिच कर लिजिए इसको और दूसरा जो पीस है उसको भी हम इसी तरीके से स्टिच कर लेंगे इसको हो गया है जो भी एक्स्ट्रा हमारा बाइस्ट्रिप आ रही है उसको कट कर लेते हैं अब इसको हम प्रेस करेंगे इस तरीके साब प्रेस कर लिजिए तक ये अच्छे से बैट जाए दोनों पीसिस को कर लिजिएगा अब इसको फोल्ड करेंगे एक बार और फिर से प्रेस करेंगे अधिए ये हमने कैस करती इसी तरीके से दूसरा वाला पीस भी करेंगे भी फोल्ड करने के पार बीच मीश कंड जाएगी एक बार और बीच में फोल्ड खरेंगे उसकार भी प्रेस कर रहेंगे इस प्रेस करने से हमें हेञ QUESTION मिय को चजिब अच्छे से इस पर बैठ जयता है यह के पिनफ न कर रहे हैं डिहने से पिनफ कर दिया है अभी front area पर भी फ्रन्ट एरिया हैं बिल्कुल by strip के उपर उपर हमें स्टिचिंग करने हैं जेके स्टिचिंग हो गई हैं फिन हमने निकाल दी हैं ये दोनों पिसी स्टिच हो गए हैं अब दोनों का जो हमने कट लगाया था सेंटर कट सेंटर पॉइंट उसको एक गुद से मिलाएंगे और इसको पिन अप कर देंगे कि अधिकी पिन अप कर देया है यह जो नेक लाइन वाला एरिया था इसको भी पिन अप करेंगे कि अधिकी पहले तो इसकी वेज चेरिय को जोड़ेंगे तो बाइस चुपी जो से लाइक है उसके उपर उपर हमें स्टिचिंग दुबारा करनी है तकि दोनों पर एक दूसर से जुड़ जाएं उपर इदर दर अब हम बैक पीस पे भी नेक लाइन बनाएंगे उसके लिए सबसे पहले एक बॉक्स करेंगे जिसकी चोड़ाई होगी सबादो इंच और लंबाई होगी दो इंच अब इसमें कर्व कर देंगे इस कर्व को कट कर लेंगे अब जो हमने 22 काटी थी उसको थोड़ा उसकी चुड़ाई कम कर लेंगे उसको इस नेक लाइन से स्चिच करेंगे इस तरीके पूरा स्चिच कर दीजे इस चीच हो गया है नेक लाइन हमारे दोनों रेडी है तो अब नेक्स स्टेप है शोल्डर्स को जोइन करना यह हमारा बैक पीस है इस पर हमने प्रेंट पीस रख दिया और यह शोल्डर्स है इनको हाफ इंच के मार्जन से आप इसको स्चिच कर दीजे इस चीच हो गया है अब जो बैक पीस का बाइस टिप्ती इसको हम फोल्ड करेंगे इस तरीके से यह ऐसे दिखेगा इस पीनिशिंग के साथ आता है इसको ऐसे आप हमेशा फोल्ड करें इस पर पिनप कर लिए ताकि वह एजी रहे आपको स्चिच करते हुए यह बीच का जो एरिया उसको भी आप फोल्ड करके उसको भी पिनप कर लिए अब इसको आप पिल्कुल एज पर स्चिच कर लिए इस चीच हो जाएगा उसके बाद हमें जो गैधर्स हमने कपड़ा काटाता उसको लेंगे उसका संटर पोईंट करेंगे इसलिए जो हमारा टॉपक का उपर का एरिया उसको उसको संटर पोईंट जॉइन कर सकें अब एजिस पो भी जोड़ेंगे उसके डेंडींज का मार्क लगा देंगे वो डेड़ इंच मार्जन है उदर हमें स्ट्वेट सिलाई करनी है बाकी हमें गैदेस डाल लें इस तरीके से प्लीट चालते हुए पूरा सिलाई कर लेना दोन पर अब देखे स्टिच हो गया है इस तरीके से दिख रहा है अब हम स्लीट को जोइन करेंगे ले लेंगे और आम होल पर हम इजी लीट को स्टिच कर देंगे पूरा अब हम जो हमारा टॉप है उसको उल्टा करेंगे और डेड़ इंच का मार्जन लगाएंगे साइड में यह फिटिंग का मार्क लगा रहे हम और एक इंच का स्लीव में निशान लगाएंगे पूरे को मात कर लेंगे दोनों तरफ इस तरीके से निशान लगा देंगे इस पिटिंग के मात पर स्टिचिंग कर लेंगे स्टिच कर लिए यह में सीधा कर लिए इस तरीके से यह दिखेगा अब नीचे का जो एरिया है उसको आप डबल फोल्ड कर लिए एक इंच के मार्जन से स्टिच कर लिए यह दिखें हमने कर दिया है अब जो हमने चार कपड़े काटे थे स्लीप्स के लिए उनको उठाएंगे उनको फोल्ड करेंगे और साइड में एक एक इंच का मार्जन का मार्ग लगाएंगे इस तरीके से यह ओपन साइड लगाएंगे आप इसको स्टिच कर लिए स्टिच करेंगे पॉइंट से पॉइंट मिलाकर इसको पिन अप कर लेंगे पूरे को पिन अप कर लिजे आधा हिंच की मार्गिन से पूरा स्टिच कर देजें यह देखिए यह स्टिच हो गया है अब हम स्टिच को सीधा करेंगे अब इस कपड़े पर हम एक इंच का मार्जन लगाएंगे जहां पर स्टिच के उससे नीचे एक इंच का पूरा मार्जन लगा देंगे लगा दिया है अब इस कपड़े को फोल्ड करेंगे अब जो एक इंच का मार्जन उस पर हम स्टिचिंग कर देंगे पूरे वे इस तरीके से दिखेगा यह उल्टी स्लीब्स हम सीधी करके दिखाते हैं कैसे दिखेगा आपको इस तरीके से दिखेगा सेम स्टैप अब दूसरे दूसरा जो एक पीस का उसके साथ भी पॉलो करें यह दो दो पीस एक एक स्लीब्स को लगेंगे देखे लग चुका है अब हमने छोटे दो पीस काटे पे 12 इंच की चोड़ाई और 3 इंच की लंबाई के साथ उन कीसिस को लेंगे अब पहले जो स्लीब्स का थोड़ असा जो धागा है उसको हटा देंगे तक ही हम जो यह हमारा मोरी है उसको एजली बना सके यह धेड़ दिया है अब वह पीस को उठाएंगे उसको डबल फोल्ड करेंदेंगे इसके स्लीब्स रखेंगे और ऐसे प्लीस चालते वे पूरा स्टीज कर देंगे देखे कि स्टीच हो गया है अब यह जो पीस्ता इसको फोल्ड करेंगे विल्कुल इन स्लीड के उपर और इसके एज़ पर सिलाई कर देंगे लुफ और देंगे वो भी हो गया है अब हम क्या करेंगे हमनी स्लीप्स को उड़ता करेंगे और यहां पर मोरी का निशना लगाएंगे चार इंच पर और इसको पिटिंग से जोडते हुए स्टिच कर देंगे यह हमारा इस चीच हो गया है यह देगे यह स्लीप्स है हमारी कोई भी कंट्रास्ट का कप्राल ले सकते हमने वाइट लिया है इससे हम बैल्ट बनाएंगे यह 70 इंच लंबा है और 6 चोड़ा है इसमें हम 3 इंच का मांग लगाएंगे उपर से आधा इंच का साइड में और तिर्चा जोड़ेंगे तिर्चा मांग लगा देंगे अब दो इंच का गैप पे हम मार्क लगाते रहेंगे पूरे पे डबल फोल्ड पे आप लगाएंगे जैसे हमने स्टार्टिंग में क्या था वही तीन इंच का मार्क आधा इंच का प्रिफ को तिर्चा जोड़ देंगे आट इंच की लंबाई तक आप उसको सील दीजे बाकी रहने दीजेगा अब इस चीच हो गया है अब इसको एक्स्ट्रा कॉम कट कर देंगे अब इसको उलट लेंगे कि देखेंगे उलट गया है दोनो दोनो तरफ का मुलट लेंगे कि देखें अलब बाकी बैल्स को स्टिच करेंगे जो मार्क लगाया था उसके लावा अंदर अंधर सारा कपड़ा कर देंगे और ऊपर से स्टिच कर देंगे पूरा इसे करें इसी तरीके से अब आपना टॉप लेंगे और उसका फ्रेंट पीस दिखाएंगे पहले हैं यह सेंटर मार्ग हैं और बैल्ट पर सेंटर मार्ग लगाएं women wer maples सेंटर मार्ट को ऊपर रग देंगे और सिर्फ प्ररेंट पीस पर हिए आपको स्टिछ करना हैं यहां पर वेस्टिर हाएं वहीं पर आपको प्रक्ति यह हमारा टॉप तेयार है पीछे आप अच्छा था नॉट लगा लीजिए और यह हमारा बिल्कुछ ब्रेडी है टॉप पहनने के लिए देखिए यह हम दिखा रहे हैं कैसा दिख रहा है कि देखिए तो अग्क्राइब से कर दोगाएब देखिए और यह हमारा रहे हैं कि देखिए और यह हमारा बिल्कुछ फटेखिए और लिएखिए और लादू और लाद अच्छादा लादी है